हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class 6 की आपकी हिंदी की worksheet नंबर 38। डेट है इस worksheet की 23 Feb 2021। आज की worksheet में बच्चों आपका टॉपिक है सर्वनाम, जिसके लिए सबसे पहले आपके लिए एक अनुच्छेद दिया गया है। आइए इसे पढ़ते हैं। रानी 10वीं कक्षा में पढ़ती है। रानी हॉकी की अच्छी खिलाड़ी है। रानी की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है और रानी को अपनी फ़ीस माफ़ कराने के लिए प्रार्थना पत्र लिखना पड़ता है। कई बार रानी समय पर फीस भी जमा नहीं करा पाती। रानी से कहा गया है कि जब रानी का चयन राज्य स्तरीय टीम में हो जाएगा तब रानी की फ़ीस माफ़ कर दी जाएगी। अब यहाँ पर देखिए बच्चों, इस अनुच्छेद को पढ़कर अर्थ तो ठीक से समझ में आ गया कि रानी के बारे में हमें अच्छे से पता चल गया कि रानी की स्थिति क्या है, वो क्या करती है, लेकिन कुछ अटपटा सा लग रहा था, लग रहा है। असल में इस अनुच्छेद में एक संज्ञा जो रानी है, ठीक है, उसको कई बार लिखा है, लिखा गया है, बार बार उसको रिपीट किया गया है। इस कारण यह अनुच्छेद लंबा और बोझिल हो गया है। आइए अब अनुच्छेद को पुनः पढ़ते हैं। अब अगर हम इस अनुच्छेद में कुछ परिवर्तन कर दें तो देखिए ये कैसा लगेगा। रानी 10वीं कक्षा में पढ़ती है, वह हॉकी की अच्छी खिलाड़ी है, उसकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है और उसे अपनी फीस माफ़ कराने के लिए प्रार्थना पत्र लिखना पड़ता है। कई बार वह समय पर फीस भी जमा नहीं करा पाती। उससे कहा गया है कि उसका चयन राज्य स्तरीय टीम में हो जाएगा तब उसकी फीस माफ़ कर दी जाएगी। तो अब इस अनुच्छेद में रानी के स्थान पर हमने कई सारे देखिए शब्द का इस्तेमाल किया, वह, उसकी, उसे, वह, उससे, उसका, उसकी, और इसकी वजह से हमारा जो अनुच्छेद है वो बोझिल भी नहीं लग रहा। तो ऐसे ही शब्दों को हम सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। वही आपको यहाँ बताया गया है कि ऊपर लिखे अनुच्छेद की संज्ञा रानी के स्थान पर वह, उसकी, उसे, उससे, उसका, उसकी आदि शब्दों का उपयोग हुआ है, अतः ये शब्द सर्वनाम है। सर्वनाम यानी सबके लिए नाम। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। तो जो शब्द हम संज्ञा के स्थान पर प्रयोग करते हैं जिससे कि हमारा जो अनुच्छेद है वो लंबा भी ना लगे, बोझिल भी ना लगे, उसको पढ़ने में हमें इंटरेस्ट आए, तो ऐसे शब्दों को ही हम सर्वनाम कहते हैं जो कि संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं। अब आपकी संज्ञा के छह भेद होते हैं। फर्स्ट है आपका पुरुषवाचक सर्वनाम, जिसमें आपका मैं, तुम, तू, आप आता है। निश्चयवाचक, जिसमें आप यह, वह का प्रयोग करते हैं। अनिश्चयवाचक, जिसमें कोई, कुछ, इस तरह के शब्दों का प्रयोग होता है। संबंधवाचक में आपका जो, ठीक है। प्रश्नवाचक में कौन, क्या, जब आप कोई प्रश्न पूछते हैं। और निजवाचक जैसे कि अपना, स्वयं, ये सारे जो होते हैं हमारे शब्द वो निजवाचक में आते हैं। अब इस पे बेस ही आपके लिए क्वेश्चन दिया गया है कि सर्वनाम को छांट के आपको उसका भेद लिखना है। जैसे फर्स्ट है मैं कल जाऊंगा, तो इसमें मैं हमारा कौन सा सर्वनाम हुआ, पुरुषवाचक सर्वनाम हुआ, जैसा कि अभी हमने ऊपर देखा। फिर सेकंड है आपका यह कलम मेरी है, तो यह आपका कौन सा सर्वनाम है बच्चों, निश्चयवाचक सर्वनाम, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर देखा ना हमने, तो यह हो गया हमारा निश्चयवाचक। थर्ड है बाहर कोई खड़ा है, तो कोई हमारा अनिश्चयवाचक। फिर फोर्थ है कौन खड़ा है, बाहर कौन खड़ा है, तो कौन हमारा प्रश्नवाचक, ठीक है, प्रश्नवाचक सर्वनाम। फिर है मैं अपने आप पढ़ लेता हूँ, तो मैं पुरुषवाचक सर्वनाम हो गया। गांधी जी अपना काम स्वयं कर लेते हैं, तो अपना, अपना हमारा निजवाचक सर्वनाम होता है। फिर सेवेंथ है आपका बच्चों कि जिसको आपने बुलाया था वह आया है, तो यहाँ पर जिसको आपने बुलाया था वह, वह हमारा कौन सा सर्वनाम हो गया, निश्चयवाचक सर्वनाम हो गया, ठीक है। फिर है हम कल बाजार गए थे, तो हम पुरुषवाचक सर्वनाम हो जाता है आपका, ठीक है। तो ये थी आज की आपकी worksheet. I hope आपको अच्छी लगी हो। Thank you so much.